हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने यहाँ पर तीन नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिए। हम देखने जा रहे हैं आपका आने वाला समय कैसा है और क्या है आपके लिए यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस, ठीक है, ऊपर वाले का क्या संदेश है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, बस एक नंबर को चुनिए। जनरल रीडिंग है, सभी के साथ नहीं कनेक्ट हो सकती है, तो अगर आप इसको एक एंटरटेनमेंट के रूप में देखते हैं तो आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिए, आपके सामने यहाँ पर तीन नंबर हैं, वन टू थ्री। हम देखने जा रहे हैं आपका आने वाला समय कैसा है, साथ में ऊपर वाले का क्या संदेश है आपके लिए, जो भी कुछ आपके जीवन में हो रहा है, जो कार्ड्स हमें बताएंगे कि जो होगा आपके आने वाले वक्त में, उस हिसाब से क्या गाइडेंस है आपके लिए। तो बहुत ध्यान से देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर एनर्जी से कनेक्ट होना है तो। चलिए अब हम देखते हैं हमें क्या पता चलता है। आपके सामने यहाँ पर तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला card number one, card number second और कार्ड नंबर थर्ड। तो तीन कार्ड्स आपके सामने हैं, आप जो नंबर चुने हैं बस उसी नंबर की रीडिंग को देखिएगा। हम देखने जा रहे हैं आपका आने वाला जो वक्त है वो क्या कुछ आपके लिए लेकर आ रहा है, साथ में यूनिवर्स का क्या गाइडेंस है आपके लिए, ठीक है। Number first, number second, number third. सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे नंबर फर्स्ट। आइए देखते हैं आपके लिए आने वाला जो वक्त है वो क्या है और गाइडेंस क्या है, ठीक है। आने वाला वक्त आपके लिए बहुत अच्छा एक तरीके से लेके आ रहा है, मतलब घूमने फिरने का आप सोच रहे हैं, मूव ऑन करने का सोच रहे हैं। मूव ऑन करने का मतलब आप किसी रिलेशनशिप से जानते हैं कि अब वो ख़त्म हो चुका है, तो आप बस सोच लिए कि अब निकलना है, मतलब छोड़ना है। मन से भी आप उस रिलेशनशिप से निकल जाएंगे और बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। एक होता है ना, कभी-कभी कोई चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, हम चाह कर भी उसको छोड़ नहीं पाते हैं, लेकिन सिचुएशन ऐसी हो जाती है एक समय बाद इंसान का उस रिश्ते से मोह ख़त्म हो जाता है। तो कुछ इस इस तरीके की चीज़ आपके साथ होगी, ठीक है, या हो रही है प्रेजेंट टाइम में। साथ में एक ऐसा भी दिख रहा है कि आप अपने स्थान को चेंज कर रहे हैं, आप अपनी जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, आप अपना घर बदल सकते हैं, अपना जहां आप रहते हैं स्थान बदल सकते हैं। ट्रैवल का कार्ड भी दिख रहा है। आने वाले वक्त में आप घूमने फिरने जा सकते हैं अपने परिवार के साथ, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो, नहीं हुई है तो भी अगर दिख रहा है कि आप जाएंगे घूमने फिरने। ट्रैवल की एनर्जी है यहाँ पे और बहुत ज़्यादा यहाँ प्यार दिख रहा है। मतलब एक तरीके से आप बहुत, बहुत दुखी नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा आपका मन भारी है इस समय पर। आने वाले वक्त में भी चीज़ें देखने को मिलेंगी।
थोड़ा सा आप लोगों से बहुत ज़्यादा निराश हैं, अपनों से बहुत रूठे हुए हैं, तो थोड़ा सा मन भारी है इस चीज़ को लेके कि लोगों ने आपका साथ नहीं दिया, लोगों ने आपकी केयर नहीं की, तो इस तरीके की भावनाएँ आपके मन में बहुत ज़्यादा आएंगी आने वाले वक्त में। थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल में रखिएगा, मतलब बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना सोचेंगे उतना दुख होगा आपको। तो ये एनर्जी है कि आने वाले वक्त में चीज़ें इस तरीके से होंगी आपके साथ। आइए देखते हैं अब गाइडेंस क्या है। यहाँ पे देखिए कार्ड भी वही है कि मतलब भूल जाइए, अब लोग आपका साथ दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, लोगों ने जो भी किया है आपकी लाइफ में, ऐसे ऐसे लोग होंगे जो बहुत अपने होंगे, बहुत करीबी होंगे, उन्होंने भी धोखा दिया या कुछ ऐसी बातें हो गई जिसकी वजह से आपका मन दुखी है, जो कि कार्ड्स में भी दिख रहा था कि मन भारी रहेगा आने वाले वक्त में। तो प्लीज़ भूलने की कोशिश कीजिए, सभी के साथ जीवन में चीज़ें ऐसी होती रहती हैं। अब ये समझिएगा कि आपका पास्ट लाइफ की कोई बातें होंगी जो इस जीवन में आपको ऐसे रिश्ते मिले, ऐसे दोस्त मिले, ऐसे लोग मिले। तो नंबर फर्स्ट आपके लिए ये सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो थोड़ा सा अपने आप को पॉजिटिव और एक ये कहते हैं ना बिल्कुल पावरफुल एनर्जी में लेकर आइए, उत्साह से भरा हुआ मन, मतलब रहिए, मतलब फ्रेश एनर्जी में रहिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि इतना ज़्यादा भावनाओं में डूब के परेशान होने की, क्योंकि इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। किसी को भी दुख होगा, आपको होगा, परेशान होंगे, तकलीफ़ में रहेंगे, सोचेंगे, चिंता करेंगे, जो भी कुछ है सब आपके साथ ही होने वाला है, ठीक है। तो बहुत पछताने की ज़रूरत नहीं है, यूनिवर्स आपके साथ है, ईश्वर आपके साथ हैं, तो आप बस भूलिए और बाहर निकलिए, क्योंकि जब किसी को फ़र्क ही नहीं पड़ता उन सारी बातों से, तो उसको सोचने से आप अपने आप पे क्यों कोई असर डालना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें दिख रही हैं आने वाले वक्त में आपके साथ। आइए देखते हैं नंबर सेकंड हमें क्या पता चलता है कि आपका आने वाला समय कैसा है, साथ में क्या गाइडेंस है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब की सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए, नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो। नंबर सेकंड आइए देखते हैं आपके लिए क्या है। नंबर सेकंड आपके लिए जो चीज़ें हैं वो बहुत पॉजिटिव दिख रही हैं, लेकिन अभी आपका जो मन है ना वो बिल्कुल भी मतलब लग नहीं रहा है कहीं पर भी। जो रिश्ते हैं आपके, आपका मन उनसे रूठा हुआ है। आपको लगता है कि आपके अपने आपके अपने नहीं हैं, आपके लोग आपके अपने नहीं हैं, आप रूठते हुए उनसे दूरी बनाना चाहते हैं, दूर जाना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन क्या है ना कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें समझ में नहीं आती हैं, मतलब पास्ट लाइफ की चीज़ें होती हैं इस लाइफ में, मतलब कुछ बुरा नहीं किया किसी के साथ, फिर भी उस इंसान ने आपका साथ नहीं दिया, किसी ने भी साथ नहीं दिया, तो यहाँ पे आपका मन बहुत दुखी है, रिश्तों से दुखी हुआ है। तो थोड़ा सा अपने आप को आने वाले वक्त में आप लोगों से काटेंगे, अपनों से दूर रखेंगे अपने आप को। जो आपके सगे हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके घर परिवार के लोग हैं, उनसे अपने आप को थोड़ा सा आप दूर रखना चाहेंगे और अपने लाइफ के बारे में सोचना चाहेंगे, ऐसा दिख रहा है कार्ड्स में, ठीक है।
तो अच्छी बात भी है, क्योंकि जब जीवन में आगे बढ़ना है, अपने लिए कुछ करना है, तो थोड़ा सा दूरियाँ बनानी पड़ती हैं, क्योंकि समय बहुत ज़्यादा महत्व रखता है। अगर एक बार वक्त निकल जाता है तो आप चाहकर भी चीज़ों को बदल नहीं सकते हैं। तो ऐसा दिख रहा है आने वाले वक्त में आपका जो फोकस है खुद के ऊपर रहेगा, खुद को बनाने में रहेगा, अपने करियर को लेकर रहेगा, अपने जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है उसके लिए रहेगा। ऐसा दिख रहा है कि अभी थोड़ा सा आप अपनों से थोड़ा सा दूरी बनाना चाहते हैं, ठीक है, ये दिख रहा है आने वाले वक्त में। आइए देखते हैं गाइडेंस क्या है। परफेक्ट टाइम, देखिए यहाँ जो है ना कि आपने ऐसा सोच लिया है, अभी जो सिचुएशन चली उस हिसाब से दिख रहा है ना कि मन में आपके कुछ चल रहा है और उस हिसाब से आप चीज़ों को करना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छा है। ईश्वर की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए है कि ये समय बहुत उचित है। अभी आपको जो मन में फैसला चल रहा है, आपने निर्णय लिया है, उस काम को अंजाम तक लेकर जाइए। ईश्वर अगर आपके साथ हैं तो आपको किसी की साथ की ज़रूरत नहीं है, आपके पास सब कुछ है, ठीक है। क्योंकि ये दुनिया का हर एक, मतलब समझ लीजिएगा, एक पत्ता भी बिना इनकी इजाज़त के नहीं हिलता, तो बिना इनके आशीर्वाद के कुछ नहीं है। तो जब इनका आशीर्वाद आपको मिला है, यूनिवर्स का साथ आपको मिला है, ईश्वर का साथ आपको मिला है, तो फिर आपको क्या ज़रूरत है ये सोचने की कौन आपके साथ है, कौन आपके खिलाफ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी आपके लिए। आइए देखते हैं नंबर थ्री हमें क्या पता चलता है कि आपका आने वाला वक्त कैसा है, आपका आने वाला समय कैसा है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। आइए देखते हैं हमें क्या पता चलता है। आपका समय तो बहुत अच्छा दिख रहा है, आने वाला वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है। आपके जीवन में चीज़ें बहुत सुधरती चली जाएंगी और एक तरीके से एक फीमेल एनर्जी यहाँ जो दिख रही है, बहुत ही पावरफुल एनर्जी दिख रही है। आपके लाइफ में एक रोशनी आ रही है, एक उजाला है। काफ़ी अच्छा आपका करियर भी आने वाले वक्त में आपको देखने को मिलेगा। एक तरीके से समझिएगा कि जिस चीज़ का आपको काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार है, वो चीज़ आपको देखने को मिलेगी। करियर में दिखेगा ये सब चीज़ें आपको। आपकी लाइफ में कुछ चेंज मुझे यहाँ दिख रहा है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो आपके ऊपर माता रानी का आशीर्वाद तो दिख रहा है, साथ में आपके जो बड़े होंगे आपके घर में, आपकी माँ होंगी, आपके जो भी मतलब फीमेल ऐसी जो आपके बहुत करीब हैं, बहुत अच्छा एक दिख रहा है, ब्लेसिंग्स मिल रही हैं आपको, आशीर्वाद मिल रहा है, उनका साथ मिल रहा है, तो आपके जीवन में चीज़ें बहुत अच्छी से बदलेंगी, चेंज होंगी, आपकी लाइफ में परिवर्तन दिख रहा है। नंबर थ्री, आइए देखते हैं गाइडेंस क्या है। यस का देखें यहाँ पर आंसर आ रहा है। जो भी कुछ आप सोच रहे हैं ना, जो भी कुछ आपके मन में चल रहा है, अगर एक परसेंट का डाउट है उस चीज़ में तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जो भी इच्छा है ना वो ज़रूर पूरी होने वाली है, बहुत जल्द पूरी होने वाली है, क्योंकि जैसे एनर्जी आई थी, जैसा यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस आ रहा है वो यही है कि ठीक है, बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा होगा। आपको फ़िक्र नहीं करनी चाहिए क्योंकि यूनिवर्स आपके साथ हैं, ईश्वर आपके साथ हैं। तो ईश्वर आपके साथ है, जब ईश्वर की मर्ज़ी है तो फिर आपको कोई भी कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर यस का आंसर है, इस समय पर आपके मन में जो भी चल रहा है, जैसी इच्छा चल रही है, वो इच्छा आपकी ज़रूर पूरी होगी। एक महीने के अंदर का वक्त मुझे यहाँ दिख रहा है, एक से डेढ़ महीने के अंदर आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होने वाली है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आज की रीडिंग आपसे ज़रूर कनेक्ट हुई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.